हलो ट्रेडर्स वेलकम टु शुन्य तो आज आप इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम शुन्य मोवाइल एप से ओडर प्लेस कर सकते हैं तो सबसे पहले हम watch list पे जाएंगे तो यहाँ पे आपके पास दो option है buy और sell की अब जिस भी script में आप order प्लेस करना चाहते हैं उसको हम left swipe करेंगे या आप उस पे click भी कर सकते हैं तो click करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके stock की सारी details हैं अब मैं आपको दिखाऊ कि order कैसे place करेंगे तो हम click करेंगे buy पे अब आपके सामने एक pop-up window open होगा यहाँ पे आपको quantity एंटर करनी है अब आप product type चूज करोगे यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके पास CNC, margin, intraday, cover order and bracket order यह सारे product types हैं तो मैं आपको यहाँ पे order place करके दिखाऊंगा CNC यानि cash and carry पे अब हम order type select करेंगे आप देख सकते हैं आपके पास limit order, market order, stop loss order, stop loss market order है तो मैं आपको limit order place करके दिखाऊंगा अब यह limit order है तो हमें यहाँ पे buy price enter करना पड़ेगा जिस भी price पे आप buy करना चाते हो अब हम review पे click करेंगे review करने के बाद अब हम confirm पे click करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने एक message आएगा आपको order जो है successfully place हो चुका है अब अपना order चेक करने के लिए हम order book में जाएंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको order भी pending में है क्योंकि अभी आपको order अभी trigger नहीं हुआ है अभी आप अपने order को यहाँ से modify यह cancel भी कर सकते हैं अभी आप देख सकते हैं आपके order का status change हो गया है आपको order जो है confirm हो गय करने के लिए positions पे क्लिक करेंगे यहां से आप अपनी सारी open और close positions चेक कर सकते हैं live mtm के साथ अब अगर आपको अपनी position square off करनी है आप position पे क्लिक करोगे इस position पे क्लिक करने के बाद आप square off पे क्लिक करोगे तो आपका share जो है square off हो जाएगा तो यह था एक brief overview कि कि कैसे आप यूज कर गे order place कर सकते हैं thanks for watching for any further assistance please contact us